हुजूर बाबा सावन सिंह जी महाराज की जय। रुहानी डायरी भाग 2 अध्याय अठारह एटीन। दौरा सिकंदपुर व देहली, 14 जनवरी 1946। सिरसा सिकंदपुर में ड्योढ़ी और उसके दोनों तरफ लोगों के लिए कमरे और कमरों के आगे बरामदा पश्चिम की तरफ तैयार होने लगा है। 22 जनवरी तक नींवें खोदकर भर दी गई हैं और गन्नों की छिलाई और पिड़ाई का काम भी चल रहा है। अब की बार अभी तक इस काम के लिए लोग कम नज़र आ रहे हैं। डॉक्टर साहिब ने बताया कि जब वे नौकरी में थे तो ऋषिकेश से परे तक तशरीफ़ ले गए। वहाँ महात्मा शिवानंद जी से मिले, जिनकी बड़ी प्रशंसा करते हैं और जिन्होंने कई अंग्रेजी किताबें योग पर लिखी हैं। वे उनके अनुसार, वे उनके कथन अनुसार बड़े हंसमुख हैं। गुस्से में भी होना हो तो हंसते ही रहते हैं। उनसे पता लेकर स्वामी तपोवन जी से और एक अन्य महात्मा से, जो कि केवल लंगोट ही रखते हैं, मिले। ये बहुत कम बोलते हैं। सुबह को जंगल को निकल जाते हैं और शाम को आते हैं। केवल एक शिष्य सेवा करता है। ये दोनों महात्मा सादा जीवन व्यतीत करते हुए बहुत खुश दिखाई देते हैं। फिर कैम्बलपुर में जब वे सिविल सर्जन थे तो एक बीमार स्त्री को देखने गए। जब उसका गला देखा तो पूछा कि क्या आप किसी स्कूल में पढ़ाती हैं या लेक्चर देती हैं? जवाब मिला कि सत्संग किया करती हूँ। चुनांचे उस महिला ने उनके घर आकर बहुत अच्छा सत्संग किया। वह अभ्यास करने वाली थी। बताया कि मैं हज़रों में रहती हूँ, वहाँ एक त्यागी महात्मा मेरे घर रहते थे। उनकी रोटी बनाती और सेवा करती। मेरा पति नाराज़ होता। एक दिन भाई दूज के दिन जब वे महात्मा विदा होने लगे तो बोले, बहन जी, आज हिंदुओं के रिवाज के अनुसार मेरे टीका करो। मैंने टीका टीका किया तो उन्होंने मेरे सिर पर हाथ रखा और हाथ रखते ही 5 सफ़ेद सफ़ेद रुपए उंगलियों में पकड़े हुए मुझे दिए और विदा हो गए। मैंने पति को बताया तो वह और भी शंका करने लगे। दूसरे दिन कहने लगे कि अगर वह ऐसा महात्मा है तो आज तुमको आकर मेरे को क्रोध से बचा ले। यह कहना था कि वह महात्मा आ मौजूद हुए और उसको खूब झाड़ पिलाई। तब वह भी उनसे प्रभावित हो गया। फिर यह महिला उनको हज़रों के पास बाहर एक योगी के पास ले गई, जिसकी उम्र करीब 40 वर्ष की थी और रंग लाल था। बातों से ज्ञात हुआ कि वह हठ योग करता है। उसने उनको ऐसा करके दिखाया कि उसके पेट की आंतड़ियां चक्कर की तरह घूमने लगी, फिर कंधों के पास की दोनों हड्डियां चक्कर की तरह घूमकर दिखाई। डॉक्टर साहिब ने बताया कि जब वे जेहलम में थे तो एक बड़े भद्र पुरुष मेजर चोपड़ा आईएमएस से परिचय हुआ। उनके यहाँ एक बड़ी अभ्यास वाली पहुंची हुई लड़की ग्यारह वर्ष की थी, जो कि साधारणतः लोगों से मिलने से हिचकिचाती थी। डॉक्टर साहिब के हट करने पर मेजर साहिब उसको गोद में बिठाकर लाए और कहने लगे कि यह मेरे गुरु है, जब यह मेरे सिर पर हाथ रख देती है तो मेरी समाधि लग जाती है, मैं इसको हिंदी वर्णमाला पढ़ा रहा हूँ। उस लड़की ने बहुत से उपाय मन को रोकने के बताए, मगर डॉक्टर साहिब ने सब उसको रद्द कर दिया। तो कहने लगे कि प्रेम प्रथम सीढ़ी है और विश्वास दूसरी सीढ़ी है। और फिर जब अधिक मिन्नत की तो बोले कि अगर तुम कहोगे कि मन तुम्हारा है तब तो मन को काबू कर सकोगे, अगर यह विचार करोगे कि तुम मन के हो तब मन को काबू ना कर सकोगे। उस लड़की ने आश्चर्य प्रकट किया कि औरत हो और उसमें प्रभु का प्रेम ना हो, औरतें तो प्रेम से भरी होती हैं। बाईस जनवरी उन्नीस सौ छियालीस सरदार लाल सिंह कालेवाल ने बताया कि मूली को जैसे जैसे सर्दी लगे मीठी होती है, इसके विपरीत प्याज सर्दी से कड़वा और गर्मी से मीठा होता जाता है। यह भी ज्ञात हुआ कि जो गेहूं बारानी में पैदा हो हुआ हो उसका बीज नहरी या चाही कुएं वाली ज़मीन में अच्छा ना फलेगा, अर्थात हर प्रकार का बीज उसी किस्म की ज़मीन में खूब फलदायी होगा। चौबीस जनवरी आज हुजूर ने एक सत्संगी को जवाब में लिखवाया कि धुनात्मक नाम तो ऋषि मुनियों ऋषियों मुनियों को ना मिला और तीन देव ब्रह्मा विष्णु महेश उसको तरसते मर गए। जिसको कलयुग में ऐसा नाम पूरे गुरु से मिल जावे उसको अपना सौभाग्य समझना चाहिए और खूब नाम की कमाई करनी चाहिए। अमेरिका, इंग्लैंड, यूरोप के देशों में वहाँ के सत्संगियों के पत्र आते रहते हैं। उनमें बेशक रूहानी उन्नति की इच्छा पाई जाती है। कई मांस और शराब, अंडे, मछली से परहेज करना बहुत कठिन समझते हैं। ये लोग शादी अपनी इच्छा अनुसार करते हैं, फिर भी इनका गृहस्थ जीवन बहुत हालातों में हिंदुस्तानियों से अधिक अच्छा नहीं। उनके पास धन भी है, फिर भी बहुत से हालातों में देखने में आया है कि धन, हुकूमत, विद्या होते हुए भी उनकी पत्नियां उनकी परवाह नहीं करती।
अमेरिका से अक्सर तलाक आदि देने या लेने और शादी करने या ना करने के पत्थर आते रहते हैं। अब एक और बात लड़ाई के कारण पैदा हो गई है कि पति तो अपनी पत्नियों को तलाक देना चाहते हैं, मगर पत्नियां उनको छोड़ना नहीं चाहती। एक फरवरी उन्नीस सौ छियालीस आज अमेरिका से एक आदमी ने लिखा कि मैं अपनी पत्नी को तलाक देकर नई शादी करना चाहता हूँ। जवाब दिया गया कि क्या ही अच्छा हो अगर दूसरी शादी ना करो, बल्कि आध्यात्मिक उन्नति और मन को खड़ा करने का प्रयास करो। संसार का कोई भी रस आंतरिक रस के आनंद और शांति का मुकाबला नहीं कर सकता। तीन फरवरी को सिरसा में सत्संग शाम के साढ़े चार बजे हुआ। श्री गुरु ग्रंथ साहिब में जह देखा तह दीन दयाला, आए न जाई प्रभ कृपाला और स्वामी जी की बाणी में से धन्य धन्य धन धन्य प्यारे क्या कहूँ महिमा शब्द की लिया गया और पूरे गुरु की पहचान के विषय पर मलार की वार का छब्बीसवां श्लोक पढ़ा गया। हुजूर यह श्लोक अक्सर सुनाया करते हैं। गुरु कीरत अपरोक्ष करे, जस बांधव भी परोख करे, भरत दास जैसे करमात कहे, अबला सुतरु ऊप कभी न कहे। सात फरवरी उन्नीस सौ छियालीस आजकल एक मुसलमान बाबू सत्संगी आए हुए हैं, जिनकी बिरादरी इस कारण से उससे नाराज है कि वे हिंदू के सेवक हैं। हुजूर ने फरमाया कि मैं ना हिंदू हूँ, ना मुसलमान और ना सिख। तुम उनसे कह दो कि वे मेरे पास आकर मुझसे बातचीत करें। मैंने तुमको सच्चा मुसलमान बनाया है क्योंकि उनके पास जाहिरी कलमा है, तुम्हारे पास बातिनी आंतरिक कलमा है। इस बात में हिंदू लोग बड़े उदारचित हैं, चाहे कोई वामपंथी हो, चाहे नास्तिक हो, चाहे RadhaSoami हो, चाहे सिख हो, चाहे सनातनी हो या आर्य समाजी हो। हिंदू सोसाइटी धार्मिक विश्वास के कारण किसी हिंदू को जाति से बाहर नहीं करती। फिर हुजूर ने फरमाया कि संतों की दया पशु पक्षी पेड़ों तक पर होती है। चुनांचे एक बार आगरा में एक सुनार का इकलौता बेटा, जो स्वामी जी महाराज का सत्संगी था, मरने लगा। उसका बाप रोया, मगर वह लड़का हंसा और कहने लगा कि मैं तो जीने लगा हूँ, मरने नहीं लगा। मैं पिछले जन्म में बबूल का पेड़ था, मेरी दातुन किसी साधु ने काटकर हुजूर स्वामी जी की सेवा में लगा दी। उसके फलस्वरूप मुझे मनुष्य जन्म और नाम मिला, मगर चूंकि मैं जड़ योनि से आया था, मेरी बुद्धि जड़ रही।
अब मुझे बड़ा अच्छा जन्म मिलेगा और मेरी भक्ति पूरी होगी। इस तरह जब हुजूर Babaji महाराज खैरागली तशरीफ़ ले गए तो एक दिन दोपहर के समय नौकर से पूछा, कोई बासी रोटी है? और रोटी लेकर एक घायल टट्टू को, जिसके जख्मों से दुर्गंध आती थी, स्वयं अपने हाथ से खिलाने लगे। भाई मोहन सिंह हेड क्लर्क चिल्लाया कि Babaji इसके नज़दीक ना जाओ, इससे दुर्गंध आती है। Babaji महाराज ने फरमाया कि तुमको पता नहीं यह कौन है। हुजूर कहने लगे कि इसका यह परिणाम होगा कि इस टट्टू को अगला जन्म इंसान का मिलेगा। गृहस्थी संतों से दुनिया को बहुत लाभ पहुंचता है। अगर हुजूर त्यागी होते हैं तो इन असंख्यों का कैसे फ़ायदा कर सकते हैं। गोया कुल मालिक की अत्यंत दया इस दुनिया पर आजकल हो रही है कि गृहस्थी संत भेज कर सब प्रकार से हम कलयुग के कमज़ोर निर्बल जीवों का फ़ायदा कर रहा है। जो लोग बाहम बाह्य आँख से देखते हैं और Santmat से अनजान हैं, वे भले ही हुजूर को एक बड़ा दुनियादार और संभव है स्वार्थी समझे, परंतु यह उनकी सख्त भूल है। वे संतों की दया से खाली रहेंगे। मौलाना रूम ने कहा है, एक और अज हक दीदा खवाह, अर्थात ए अंधो परमात्मा से आंखें मांगो। और हाफिज ने कहा है, जहादे जाहर परस्त अज हाले मा आगाह नेस्त, दर हके मा हरचे गोयत जाए हेच अकराह नेस्त, अर्थात यह दिखावे के पुजारी हमारे हाल से अनजान है, इसलिए हमारे विषय में यह जो कुछ भी कहते हैं उसका हम बुरा नहीं मानते। ये लोग कुछ दिन संतों का सत्संग करें और बानी पढ़ें तो शायद इनको हकीकत का पता चले। 11 फरवरी 1946 जॉर्ज बर्नार्ड की बाबत मैंने ट्रिब्यून लाहौर में पढ़ा है कि वे मांस, शराब, सिगरेट, चाय या कॉफ़ी का प्रयोग बिल्कुल नहीं करते हैं और उनकी आयु नब्बे वर्ष बताई जाती है और ठंडे देश में रहते हैं। चुनांचे उनका जीवन इस बात को रद्द कर देता है कि जो लोग मांस नहीं खाते वे दुनिया में कम आयु पाते हैं या निकम्मे और कमज़ोर होते हैं। 12 फरवरी की रात को शांति आश्रम में सत्संग 10 बजे के बाद 12 माह श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से किया गया। सत्संग के बाद एक सत्संगी ने कहा कि मेरा भाई बेरहमी से कत्ल किया गया, यह क्यों? वह तो बहुत अच्छा आदमी था। हुजूर ने जवाब दिया कि पूर्व जन्म का लेन देन था, यह कर्मों का कानून है, बदला दिए बिना नहीं छूट सकते। चुनांचे भाई लाल सिंह मियाँ विंड वाले का किस्सा सुनाया गया कि किस प्रकार उसके भाई के भैंसे ने उसके पेट में सींग मारकर आंतड़ियाँ बाहर निकाल दी थी और वह दो दिन दो तीन दिन तक तड़प कर मरा था, यद्यपि बड़ा साधु आदमी था। यह क्यों हुआ? भाई लाल सिंह ने बताया कि वह भैंसा पूर्व जन्म में सुनार था। मैंने इसके पेट में छवि मारकर इसका वध किया था। अब मैं उसका बदला दिए बिना काल की सीमा से परे नहीं जा सकता। दूसरे ने पूछा कि प्रसाद का क्या महत्व है? हुजूर ने फरमाया कि प्रसाद की कदर अंदर जाने वाले महात्मा ही समझते हैं। चौदह पंद्रह फरवरी को हुजूर घर में ही रहे, बाहर शुगर मिल या खेतों में नहीं गए। चौदह फरवरी को बरामदे की पहली मंजिल का मंजिल का लेंटर लगता रहा। दो बजे तक वहाँ मौजूद रहे, फिर वहीं खाना खाया तो तबीयत बिगड़ गई। दाईं पसली में कुछ दर्द महसूस हुआ। अपने कमरे में जाकर लेट गए और दूसरे दिन भी इसी कारण कहीं नहीं गए। शाम को बाहर चबूतरे पर विराजमान हुए। लोग बाहर खेतों से आकर एकत्रित होते गए। हुजूर ने फरमाया कि हम लोग मन को बेकार रखते हैं। चाहिए कि जब सैर को जावें या रेलगाड़ी में यात्रा करते हों या मोटर कार आदि में यात्रा करते हों तो मन को सुमिरन में लगाए रखें। इससे एक तो नींद अच्छी आएगी, दूसरे मन निर्मल रहेगा। जब दो तीन महीने परिश्रम से सुमिरन पक जावे तो घड़ी की तरह प्रत्येक क्षण स्वयं ही होता रहेगा। मन को आवारा घूमने की आदत पड़ गई है। जब काम भी करता है तो भी आवारा फिरता रहता है, लेकिन जिस समय हिसाब किताब में लगा होता है उस समय मन के कुछ अंश आकर काम में शामिल होते हैं, वरना मन तो स्वतंत्र ही घूमता रहता है। इस भटकने से इसको रोकना चाहिए और सुमरन में लगाना चाहिए। सोलह फरवरी की सुबह को हुजूर मेरे कमरे के आगे कुर्सी पर विराजमान थे और कई बीबियां और आदमी आसपास दर्शन कर रहे थे कि डॉक्टर साहिब ने पूछा कि यह जो कहा है, गुरमुख कोट उधार दा भाई दे नावे एक कणी, और स्वामी जी की बाणी में भी आया है, गुरुमुख की गति सबसे भारी, गुरुमुख कोटिन जीव उबारी। इसका क्या मतलब है? जबकि आप फरमाते हैं कि जो कुछ बनना है तुम्हारे परिश्रम से बनना है। हुजूर ने फरमाया कि श्री गुरु ग्रंथ साहिब में स्थान स्थान पर गुरु सेवा पर जोर दिया गया है। साथ ही गुरु को यह आज्ञा दी गई है, गुरु पीर सदाए मंगण जाए, ताके मूल ना लगिए पाए। इसलिए सेवक का कर्तव्य है कि परिश्रम करके इंद्रियों को रोककर मन और सूरत को तीसरे तिल पर अंदर ले जाए जावे, जहाँ के सतगुरु सूक्ष्म स्वरूप में सेवक की प्रतीक्षा कर रहे हैं। उसके बाद सतगुरु का कर्तव्य प्रारंभ हो जाता है। जब तक सेवक यह काम पूरा नहीं करता, गुरु भी चुप रहता है। गुरुमुख उस्ताद की तरह है कि बाहर से नाम की युक्ति बताकर जब अंदर सेवक सूक्ष्म देश में जाता है तो उसकी सहायता करता है। इस पर किसी ने पूछा कि आप फरमाया करते हैं कि जब हुजूर Babaji ने आपको एक बार भजन करते देखा तो फरमाया कि क्यों दुख उठा रहे हो, हमने तुम्हारे लिए बहुत कुछ कर रखा है। इस पर हुजूर ने जवाब दिया कि उन्होंने मुझसे परमार्थी सेवा लेनी थी, इसलिए अगर एक अमीर मनुष्य अपनी आधी संपत्ति देकर किसी गरीब को अमीर बना ले तो उसका यह तात्पर्य नहीं कि आप आम फायदा हो गया। साधारण नियम यही है कि परिश्रम द्वारा अंदर जाओ। यद्यपि सतगुरु के पास शक्ति है कि आत्मा को खींचकर अंदर ले जावे, मगर यह ऐसा ही है जैसा किसी इंसान को जो कि बहुत सी जंजीरों में जकड़ा हुआ हो ऊपर उठाना। अगर धीरे धीरे उसकी जंजीरें एक एक करके खोल दी जावें और उसको स्वतंत्र करके ऊपर उठाया जाए तो उसमें यद्यपि समय लगेगा तो भी आराम से जावेगा, और जब जावेगा जंजीरें उसको नीचे नहीं गिरा सकेंगी। नीचे का पत्थर नकल करने योग्य है। हुजूर के चरणों का सेवक सिंह। सताईस नवंबर 1945 को हुजूर ने मुझ गरीब मिस्किन को नाम की बख्शीश की थी। बंदे ने हुजूर की आज्ञा अनुसार बिस्तरे पर ही सुमिरन करना प्रारंभ किया। तीन चार दिन के बाद मुझे प्रकाश नजर आया और मेरी आत्मा अति प्रसन्न हुई। फिर हुजूर की दया से तीन चार दिन के बाद मेरी आत्मा ने चढ़ाई करनी शुरू कर दी और मुझे पहले तो सितारे दिखाई दिए, उसके बाद मुझे सितारे और चांद दिखाई दिए। एक बड़ा मैदान है और आकाश भी है, आकाश में सितारे और चांद दिखाई दे रहे हैं। फिर हुजूर की दया से मुझे बड़ी तस्वीरें दिखाई दी, मगर हुजूर का दर्शन उनमें ना हुआ। लेकिन मेरा पुतला अकेला बैठा हाथ जोड़कर भजन करता दिखाई देता था। बाद में हुजूर सच्चे पातशाह जी मुझे आप जी के दर्शन हुए और बड़े जोर की घंटों की आवाज़ आई। फिर हुजूर मेरी रूह ने चढ़ाई की। एक दरवाज़ा बंद दिखाई दिया और मैं जब पास गया तो खुल गया, ताला भी खुल गया। वहाँ एक मकान दिखाई दिया। उसके बाद हुजूर मेरी रूह को एक शहर में ले गए। मैंने वहाँ के लोगों से पूछा कि यह कौन सा शहर है? उन्होंने कहा सतगुरु का शहर है। उसके बाद मुझे सूर्य की किरणें दिखाई दी। वहाँ सुबह का समय था, सूर्योदय होने वाला था। मेरी दूसरे दिन फिर चढ़ाई शुरू हुई। पूछा तो सुबह का समय ज्ञात हुआ। उसके बाद हुजूर ने और भी दृश्य दिखाए। एक बार मेरी रूह को हुजूर की खोज करते करते अंधेरा बादल बहुत दिखाई दे रहा था और बल, बल और बड़ी गलियां पार करनी पड़ती थी। रूह वहाँ चली गई जहाँ की एक कुआं था और उसमें एक नल लगा था।
मैंने नल से अपने शरीर को धोया और इसी प्रकार दो बार हुजूर ने मेरे शरीर को निचोड़ा। मैंने अपने शरीर को नल के पानी से धोया। उसके बाद एक शहर से चार पाँच दिन मैं जाता रहा। प्रत्येक दिन मेरी उपस्थिति वहाँ बोलने लग पड़ी। वहाँ पहले दिन मैंने एक पैसा दिया था। उसके बाद हुजूर ने मेरी रूह को बहुत गलियों से पार किया और एक शहर में छोड़ा। जब मैं वहाँ पहुँचा तो सतनाम सतनाम की आवाज़ सब आदमियों के मुंह से निकल रही थी। मैंने पूछा तो एक और मकान था, उसमें एक लड़का था। उसने मुझसे कहा कि सतनाम बहुत ऊंचा है। फिर मैं घूमते घूमते एक बाज़ार में गया, वहाँ से कुछ पता नहीं मिला। उसके बाद मुझे चांदनी दिखाई दी और बहुत से बल्ब सितारों जैसे दिखाई दिए और बड़े बड़े घंटों की आवाज़ आती रही और मैं देखता व सुनता रहा। उसके बाद और बड़े दृश्य दिखाई दिए। एक दिन वीणा की आवाज़ आती रही और मेरी रूह वीणा की आवाज़ सुनकर मस्त हो गई और उसके बाद मुझे सूर्य दिखाई दिया बड़ी अच्छी तरह से। उसके बाद सितारे, चांद और सूर्य तीनों दिखाई दिए और बाद में बहुत सी तस्वीरें दिखाई दी, लेकिन आपका दर्शन नहीं हुआ। मेरा दिल बहुत उदास हो गया। उसके बाद मेरी रूह चढ़ाई में गई तो मैं सुबह दो बजे से लेकर पाँच बजे तक सुमिरन में लगा रहता हूँ और परहेज भी बहुत किया। किसी के घर का खाना व स्त्री से परहेज किया है। बीस फरवरी एक जर्मन सत्संगी के प्रश्न के जवाब में कहा गया कि योगी तथा योगेश्वर लोग जो सहस्त्र दल कमल या त्रिकुटी तक जाते हैं, उनको नाम लेने के लिए फिर इस संसार में जन्म लेना पड़ता है। मगर कई बार ऐसा होता है कि कोई सत, संत सतगुरु उनको वहीं अंदर नाम देकर ऊपर ले जाता है। मगर यह वही संत कर सकता है जो देहधारी हो, शरीर छोड़ने के बाद नहीं कर सकता। बाईस फरवरी की रात हुजूर ने थेहड़ी रसूलपुर में बड़े भाई साहिब के यहाँ गुजारी। सुबह के नौ बजे के करीब दूसरे दिन वहाँ से होदियाँ के गन्ने के खेतों में आ गए और वहाँ से मिल में होते हुए सिकंदपुर तशरीफ़ लाए, क्योंकि कारीगरों का काम देखना ज़रूरी था। कभी-कभी सत्संगों में हुजूर नीचे लिखे श्लोक पढ़ा करते हैं। मन के रंग बदलने का नक्शा। कभी मन रंग तरंग चढ़े, कभी चित चाहत है धन को, कभी त्रिया संग लुभावत है, कभी सब छोड़ चलियो बन को, और जननी जने तो भक्त जन या दाता या सूर, नहीं तो जननी बांझ रहे काहे गवाए नूर। 28 फरवरी की रात को 10 बजे सत्संग आरंभ हुआ। श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से सच्चा आप संवारण हारा, अवर न सूझस बीजी कारा और स्वामी जी की सार बचन नब्ज में से सतगुरु का नाम पुकारो लिया गया। आज ड्योढ़ी की छत पूर्ण हो चुकी है। इसके चारों ओर कमरों की छतें भी पूर्ण हो गई हैं। 2 मार्च शुक्रवार को मिल से होकर थेड़ी रसूलपुर बड़े साहिबजादे के निवास स्थान पर तशरीफ ले गए। वहाँ साहिबजादा ने प्रार्थना की कि हुजूर मेरे मकान के पीछे जो खंडर है वहाँ सत्संग घर बनाया जाए। उन खंडरात को भी थेहड़ी कहते हैं क्योंकि यह ऊंची जगह है। हुजूर ने जवाब दिया कि वहाँ के लोगों से पूछेंगे। यह जवाब आश्चर्यजनक था क्योंकि थेहड़ी तो बिल्कुल मैदान सा है, वहाँ तो कोई भी नहीं रहता। हुजूर ने फरमाया कि पहले भी एक बार जब कंपास व लेवल लेकर थेहड़ी को बराबर करने गए तो एक मुसलमान फ़कीर कहने लगा कि यहाँ क्या करोगे? तो मैंने जवाब दिया कि यहाँ निवास के लिए मकान बनाएंगे। इस पर वह बोला कि अच्छा, मैं भी एक और को रह जाऊंगा, और यह कहते कहते गायब हो गया। लोग खोज करने लगे, मगर मैंने कहा कि वह तुमको नहीं मिलेगा। गोया थेड़ी के ऊपर सूक्ष्म लोगों की रूहें, जिनको भूत भी कह सकते हैं, अभी तक रहती हैं। फिर कहते हैं कि यह खंडर 6000 वर्ष पूर्व एक बड़ा शहर था। एक बार एक मिट्टी का सांचा मिला, जब उसको गिल्ली मिट्टी से भरा तो बुद्ध देवता की तस्वीर बन गई। गोया बौद्ध मत के ज़माने से यह बड़ा शहर होगा। उस समय यहाँ एक बड़ा दरिया, जिसको सरस्वती कहते हैं, बहता था। उसके किनारे दोनों ओर बड़ी आबादी थी। जो बड़े बड़े पत्थर यहाँ से 1-2 मील पर थेहड़ी काहन पर देखे जाते हैं, उस दरिया में लाए गए। उस थेहड़ी पर भारी पत्थर पर बड़ा भारी किला हिंदू राजाओं का था। यह 4 से 6 मील तक चौड़ा टुकड़ा सूरतगढ़ रियासत बीकानेर तक चला गया है। यह दरिया की तह थी। एक सुरंग किले से शहर को आती थी जिसके अब तक हिस्से मौजूद हैं और उसमें एक एक ईंट 2-2 फुट मुरब्बा है। अब भी थेड़ी रसूलपुर में वर्षा के बाद पुराने समय के सिक्के धातु के मिल जाते हैं। 3 मार्च इतवार को सिरसा सत्संग घर में सत्संग हुआ। चूँकि दूसरे दिन नाम दिया जाना था, इसलिए स्वामी जी वाणी में से नाम निर्णय करूं भाई शब्द लिया गया। हुजूर ने फरमाया कि अगर सेवक तन मन और धन गुरु को देवे तो शीघ्र ही त्रिकुटी में रूह चली जाएगी। दूसरे दिन सोमवार को शाम के दो बजे नाम देना प्रारंभ किया। सत्संगियों की संख्या इस बागड़ में बढ़ती जा रही है। कल पाँच मार्च को फिर रात के दस बजे शांति आश्रम में सत्संग हुआ। श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से गुरु रामदास का शब्द हरि किया कथा कही कहानियाँ गुरमित सुनाइयाँ लिया गया। कल शाम तक मिल का काम समाप्त हो गया। आजकल गुड़ का मूल्य सतारह रुपये प्रति मन तक पहुंच गया है, जो पहले कभी नहीं हुआ था। अब कमाद का बोना शुरू है। नौ मार्च शनिवार की रात को साढ़े नौ बजे शांति आश्रम के अंदर श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से जह देखा तह दीन दयाला आए न जाई प्रभ कृपाला पढ़ा गया। हुजूर ने फरमाया कि श्री गुरु ग्रंथ साहिब धार्मिक पक्षपात की शिक्षा नहीं देता, यह तो प्राकृतिक और बड़ी ऊंची रूहानी फिलासफी है। लोगों ने इसको मजहब बना लिया है। गुरु गोबिंद सिंह जी ने भी कहा है कि पूर्ण जोत जगे घट में, तब खालस ताहे निखालस जाने। एक अमेरिकन सत्संगी के पत्र के जवाब में कहा गया है कि गुरु कभी नहीं मरता। जिनकी रूहें अंदर जाती हैं उनको तो वह गुरु हमेशा अंतर में वैसे ही सहायता करता रहता है जैसे अपने जीवन में करता था। बाहर का सत्संग सुनाना और शिक्षा देना उसका उत्तराधिकारी करता है, मगर ध्यान पहले ही गुरु का करना चाहिए जिससे नाम लिया था, वही अंत समय दर्शन देगा और उत्तराधिकारी से नाम दोबारा लेने की आवश्यकता नहीं है। जब तक गुरु सेवक को सतलोक नहीं पहुंचा लेता उसकी जिम्मेदारी समाप्त नहीं होती। तेरह मार्च को शाम के समय होदियां होते हुए थेहड़ी तशरीफ ले गए। रास्ते में होदियां की ज़मीन कमाद की काश्त के लिए अंग्रेजी हलों से तैयार की जा रही थी। हुजूर ने फरमाया कि गुरु नानक और उनके नौ उत्तराधिकारियों ने आंतरिक रहस्य रहस्य बड़ी गूढ़ बाणी में वर्णन किया है, क्योंकि उस समय मुसलमानों का राज्य था और धार्मिक स्वतंत्रता ना थी। गुरु साहिबान भी शीघ्र ही नाम नहीं दिया करते थे। कई कई वर्ष तक लोग सेवा करते तब नाम दिया जाता। और संभाल की भी यही स्थिति थी कि जिसने प्रेम प्यार से मेहनत से अभ्यास किया उसको अंत समय गुरु लेने के लिए आ गए। मगर अब स्वामी जी के समय में यह स्थिति है कि जो प्रेम से नाम मांगे उसको दे दिया जाता है और संभाल की स्थिति तुम प्रतिदिन लोगों से सुनते ही हो।
प्रेमी सत्संगियों के संबंधियों तक की अंत समय संभाल होती है। रात बड़े साहिब के निवास स्थान पर व्यतीत की। दूसरे दिन संक्रांति चैत महीने की थी। वहाँ आंगन में आठ नौ बजे के दरमियान श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से बारह माह लिया गया। उसके बाद हुजूर और सेवादार डरबी गांव में गए, जहां नोहरा गिर गया था, क्योंकि सितंबर में बड़ी भारी वर्षा हुई थी। नोहरा की दीवार कच्ची फिर से बनानी थी। आज्ञा होने की देर थी कि जैसा मीर ने कहा है, सान कर खाक लग गए दो चार, बारे जलद दुरुस्त की दीवार। अंतर केवल इतना था कि यहाँ बीसों व्यक्ति कार्य कर रहे थे। शाम को चार पाँच बजे तक सारी दीवार बन गई। हुजूर सारा दिन वहाँ स्वयं मौजूद रहे। फिर वहाँ से घोड़ा गाड़ी में ही पहले होदियाँ आए, जहाँ की अंधेरा हो चला था। जमीन से जमीन जिसमें कबाद बोने के लिए अंग्रेज अंग्रेजी सुहागा चला चल रहा था, देखी। फिर यहाँ से चार पाँच मील पर मील में होते हुए रात के आठ नौ बजे घर पहुँच गए। लोगों को खाना बांटा। रात को सत्संग शांति आश्रम में संक्रांति का हुआ। स्वामी जी महाराज की वाणी में से बारह माह में से चैत का महीना पड़ा गया। चैत महीना आया चैत, बांधा सतगुरु भौ में सेत। इसमें तात्पर्य यह है कि हे जीव, तुम्हें अब इंसान का शरीर मिल गया है। आजाग सतगुरु ने भव सागर में पुल बांध दिया है। भव सागर से तात्पर्य है खौफ का समुंदर। यह दुनिया खौफ का समुंदर है, इसलिए है कि यहाँ मन और माया के बस में आकर लोग जो जो अच्छे या बुरे कर्म करते हैं उनके बदले नरक और चौरासी लाख योनियों में जाते हैं। अगर एक एक वर्ष एक योनि की औसत निकाले तो भी कम से कम चौरासी लाख वर्ष के बाद इंसानी शरीर के पुनः मिलने की बारी आती है और नरकों में तो करोड़ों वर्ष व्यतीत हो जाते हैं। हिंदू मत के पुराण पढ़ कर देख लो। फिर इसी समुद्र के उदाहरण को पूरा करके फरमाया, जीव चिताए जो थे वार, भव सागर से किन्हें पार। भव सागर अति गहिर गंभीर, सतगुरु पूरे बांधी धीर। तन मन धन की लई जगात, शिष्य उतारे गही कर हाथ। सूरत बहे थी नौ की धार, ताही चढ़ाया गगन मंझार। जो लोग इस डरावने समुद्र के इस ओर थे उनको होशियार करके दूसरे किनारे पर लगा दिया गया। फरमाया कि सतगुरु मल्लाह है और शब्द जहाज है।
जिस पर बिठाकर इस समुद्र से पार करते हैं। यद्यपि यह समुद्र बहुत गहरा था, फिर भी सतगुरु ने हौसला दिया, लेकिन सतगुरु मल्लाह की तरह महसूल महसूल मांगते हैं। जब तक उनको महसूल ना दिया जाए पार नहीं करते। वह महसूल क्या है? तन, मन और धन उनको देना। जैसे कई अंग्रेजी पुस्तकों में भी आया है, surrender all and have all, अर्थात सब कुछ अर्पण करो और सब कुछ पालो। यही कठिन बात है, हम तन मन नहीं देते, इसलिए रूह अंदर नहीं जाती, बाहर बैठे बैठे हाय हाय करते हैं। जब तक तन मन अपना समझ रखा है, रूह अंदर नहीं जाएगी और रूह नौ दरवाजों में भटकती रहेगी। जब जकात महसूल दे दी तो पहले आकाश में जोत का प्रकाश देखा, जिसका उजाला जिब्रील फरिश्ते के पर जलाता था। उसके बाद मकाम अल्लाह से गुजर कर फिर शशमाल चक्कर आ गया। यानी रूह जब जोत से परे जाती है तो नीचे भी तारे, चांद और सूर्य दिखाई देते हैं और ऊपर भी। स्वामी जी ने और स्थान स्थान पर भी कहा है, सूर चांद दो दिस देखे, सुखमन गगना तारे पेखे। यानी नीचे देखा तो सूर्य और चांद देखे और ऊपर देखा तो सूर्य और चांद देखे। तुलसी साहिब ने भी अपनी शब्दावली में ऐसे ही लिखा है। उसके परे त्रिकुटी में गुरु का निज स्वरूप यानी शब्द गुरु मिल गया। मन को वहीं छोड़कर रूह पार ब्रह्म में गई और हंसों से मिली, हंसों से मिली। महासुन की रचना डरावनी भी है और मन लुभाने वाली भी है। यह मैदान बहुत बड़ा है जिसकी बाबत मौलाना रूम ने कहा है, ई बियाबा दर बियाबा हाय हूँ हमचू अंदर बहरे पुर यकतारे मुँह। अर्थात आंतरिक लोकों के मुकाबले में हमारा संसार ऐसा ही है जैसे भरे समुद्र में एक तिनका। वहाँ चार मुकामों से चार बहुत बारीक शब्द उठते हैं। फिर आगे जाने के रास्ते का वर्णन करते हैं कि अंचित दीप दाएं रहता है और सहज दीप बाएं। यह ये बड़े बड़े मंडल हैं। सहज दीप दस पालंग का है, यह त्रिलोकी एक पालंग है। इससे आगे संतोख दीप है जिसमें झरना अर्थात सरोवर है। गुरु साहिबान ने इस द्वीप के तालाब को नकल संतोख सर बनाया। झरने के पास से जाना होता है। उससे आगे अनाहु सोहंग से होती हुई रूह मकामे हक सचखंड जा पहुंची। फिर आगे अनामी देश में गई, जहाँ न शब्द है न आवाज़। सब संत उस देश से इस त्रिलोकी में आकर यहाँ के जीवों को नाम देकर उधर ले जाते हैं।
जो चेते तिल तिस ले पहुँचावे, सूरत शब्द मार्ग बतलावे। जिव चेत जो माने कहना, ताको फिर दुख सुख नहीं सहना। फिर फरमाते हैं, भूसागर धारा अगम, खेवटिया गुरुपूर, नाव बनाई शब्द की, चढ़ बैठे कोई सूर। बहादुरी वही है जो संतों की शिक्षा अनुसार सूरत शब्द की कमाई में परिश्रम करके पार चले गए। पंद्रह मार्च को डरबी में कुछ काम था, वहाँ से वापसी पर रात को थेहड़ी में ठहरे। सोलह मार्च को शाम को सिकंदपुर आ गए। सत्रह मार्च की सत्रह मार्च की शाम को पाँच बजे सिरसा में सत्संग हुआ। स्वामी जी की वाणी में से सत्संगत करत बहुत दिन बीते,अब तो छोड़ पुरानी बाण।कब लग करो कुटिलता गुरु से,अब तो गुरु को लो पहचान। लिया गया। रूहानी उन्नति केवल पूरे गुरु से नाम ले लेने पर निर्भर नहीं। सत्संगी को चाहिए परिश्रम द्वारा उसकी कमाई करे और गुरु को यह समझे कि हकीकत लिबास मजाजी मानुष देह में प्रकट हुई है। उनके उपदेश अनुसार अपने जीवन को ढालें। केवल किताबों को पढ़ने से या धार्मिक गीतों को का कीर्तन करने से रूहानी उन्नति ना होगी। जैसे कि कई लोग सारी उम्र गीतों के या श्री गुरु ग्रंथ साहिब के या कुरान शरीफ के पढ़ने को ही इबादत, भजन ख्याल करते हैं। जब तक रूह अंदर ना जाए इंसानी ज़िंदगी का उद्देश्य पूर्ण नहीं हो सकता। इसके बाद श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से रामा रम रामो सुन मन भीजे शब्द लिया गया। यह शब्द सतगुरु रामदास जी का है। इसमें गुरु साहिब ने मन के भीजने के यानी मन के काबू में आने के दो साधन वर्णन किए हैं। एक तो रामा रम, दूसरे रामो सुन। राम से तात्पर्य खुदा या परमेश्वर से है। गुरु साहिब फरमाते हैं कि परमेश्वर में रम जा और परमेश्वर को सुन, तब मन काबू में आएगा। पर परमेश्वर में रम जाना तो समझ में आता है, किंतु परमेश्वर को सुनने से क्या तात्पर्य है? हम आवाज़ को चाहे इंसान की हो या हैवान की या दो वस्तुओं के टकराने की सुनते हैं। क्या परमेश्वर आवाज़ है जिसको सुना जा सके ताकि मन काबू में आ जाए? संत कहते हैं, हाँ, परमेश्वर शब्द यानी आवाज़ रूप में तुम्हारे अंदर अनुभव किया जा सकता है, उसको महसूस करो। यही संतों का अद्भुत रहस्य है जिसको समझने के लिए गुरु के पास जाने की आवश्यकता है। इसी तरह बाइबल में भी खुदा को शब्द रूप लिखा है, वर्णन किया है। कलाम वर्ड ही खुदा है। शब्द कलाम नाम दोनों परमेश्वर के उस धुनात्मक स्वरूप का वर्णन है। तुलसीदास जी ने रामायण में लिखा है, व्यापक एक ब्रह्म अविनाशी, सत चेतन घन आनंद राशि, अस प्रभु हृदय अछत अविकारी, सकल जीव जग दिन दुखारी। कि यद्यपि खुदा या ब्रह्म सब दुनिया में फैला हुआ है, उसके सर्वव्यापी होते हुए भी संसार के सब लोग दुखी और लाचार हैं। यह क्यों है? इस क्यों का जवाब ना पाकर बहुत से यूरोपियन लेखक, पढ़े लिखे व फिलोसफर आदि परमात्मा की हस्ती को मानने से इनकार कर गए। मगर तुलसीदास जी जवाब देते हैं कि ये लोग इसलिए दुखी हैं कि इन्होंने ब्रह्म के शब्द स्वरूप को अपने अंतर में नहीं पकड़ा और उसकी शरण नहीं ली। यही गुरु रामदास जी बता रहे हैं। दौरा दिल्ली 18 मार्च 1946 को अपनी कार में सुबह 8 बजे सिकंदपुर चलकर हुजूर पहले ही हिसार पहुँचे। वहाँ लाला कुंजलाल जी एडवोकेट की कोठी रेलवे रोड पर चंद मिनट ठहर कर दोपहर से पहले रोहतक मोहल्ला लाला स्वर्गीय लाला द्वारका प्रसाद वकील के मकान पर आए। वहाँ खाना खाकर दोपहर को आराम किया। खाने से पहले संगत को जो कि जमा हो गई थी दर्शन दिए। फिर उसी मोहल्ले में जैन गर्ल्स स्कूल के आंगन में शाम के छः बजे के करीब सत्संग हुआ। दूसरे दिन सुबह को आठ बजे फिर सत्संग हुआ। शाम को लगभग पचास साठ स्त्री पुरुषों को नाम दिया गया। दिल्ली से एक दो बीवियां और लगभग पचास साठ स्त्री पुरुषों को नाम दिया गया। दिल्ली से एक दो बीबियां और डॉक्टर हांडा साहिब और सरदार गुरदयाल सिंह इंस्पेक्टर पुलिस पुलिस भी तशरीफ़ लाए। बातों बातों में उन्होंने फरमाया कि रूहानी तरक्की के लिए तो यहाँ तक ज़रूरी है कि अपने घर की स्त्री से भी भोग विलास से परहेज करें। रोहतक के मकान बहुत खुले खुले और मोहल्ले बड़े बड़े व गलियाँ चौड़ी चौड़ी हैं, मगर बाजार यद्यपि खुले खुले हैं, उनमें भीड़ भाड़ ज़्यादा मालूम नहीं होती। दिल्ली से सिर्फ छियालीस मील होने पर की वजह से यहाँ दुकानदारी ज़्यादा फ़ायदेमंद मालूम नहीं होती। जिस किसी को कोई ज़रूरत की कीमती चीज़ खरीदनी हो दिल्ली से ले जाता है। रोहतक में कुछ गर्मी महसूस हुई, फिर भी कमरों के अंदर सोना बुरा मालूम नहीं होता था। दूसरे दिन सुबह सात बजे के सात आठ बजे के दरमियान दिल्ली को रवाना हो गए और वहाँ नौ दस बजे के लगभग करोल बाग नई दिल्ली होते हुए दरियागंज नंबर सात पर पहुँच गए। वहाँ कुछ संगत मौजूद थी और कुछ आ रही थी। एक शब्द लिया गया कि फिर शाम को छः बजे सत्संग हुआ। हर रोज़ सुबह के आठ बजे और शाम के छः बजे सत्संग शुरू होता रहा। स्वामी जी की बाणी में से गुरु कहे जगत सब अंधा, वह सुन रे मन अनहद बैन और श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से तेरियाँ खाणी तेरियाँ बाणी व कबीर साहिब की बाणी में से कर नैनो दीदार महल में प्यारा है और सहजो बाणी बाई की बाणी में से राम तंजू पै गुरु ना बिसारू लिए गए। सत्संग में संगत शाम को सुबह से ज़्यादा होती थी, क्योंकि नौकरी पेशा लोग दफ्तरों की वजह से शाम को ही आ सकते थे। हाजिरी हर रोज़ बढ़ती गई और वह आंगन जिसमें सत्संग होता था इस कदर भरा कि लोग बाहर सड़क पर खड़े थे। बहुत भीड़ थी। तेईस मार्च को सुबह का सत्संग देकर हुजूर नई दिल्ली के एक बाबू के घर तशरीफ़ ले गए और वहाँ पाँच छः मिनट दर्शन देकर करोल बाग होते हुए बीस राजपुर रोड दिल्ली सरदार बचित सिंह साहिब ट्रांसपोर्ट ऑफिसर के निवास स्थान पर बारह बजे से पहले पहुँच गए। वहाँ जाकर कई स्त्री व पुरुषों को नाम दिया, जिसमें दिल्ली विक्टोरिया लेडीज़ हॉस्पिटल की डॉक्टर साहिबा की बहन भी थी। इससे पहले नई दिल्ली से मिस रूग, मिस्टर सेक्शन और डॉक्टर शराफ व उसकी धर्मपत्नी प्रिंसिपल विक्टोरिया लेडीज़ हॉस्पिटल तथा उनकी बहन हुजूर के दर्शन के लिए दरियागंज के 22 मार्च को शाम के चार बजे के करीब तशरीफ़ लाए थे। मिस्टर सेक्शन ने पूछा कि हम लोग जो इंग्लैंड में रहते हैं, हमको राशन में मांस, अंडे, मछली आदि चीज़ें मिल सकती हैं। अगर इनकार करें तो उनके बदले या तो कुछ नहीं मिलेगा या सब्जियां, जिनको खाकर हमारा शरीर मुश्किल से काम कायम रहेगा। हुजूर ने जवाब दिया कि यह हमेशा के लिए नहीं होगा और आजकल भी विलायत में कई अंग्रेज स्त्री पुरुष सत्संगी हैं जो गुजारा कर रहे हैं और अमेरिका में बहुत से अमेरिकन स्त्री पुरुष सत्संगी मांस, शराब, मछली व चर्बी आदि से बिल्कुल परहेज करते हैं। यहाँ तक कि जिन बिस्कुटों या डबल रोटियों में कस्टर्ड मिला होता है वे भी इस्तेमाल नहीं करते, यद्यपि कस्टर्ड में अंडे की मात्रा बहुत थोड़ी होती है। वहाँ डॉक्टर पिटरी रोटांडी डीसी ने एक सब्जियों के खानों की पुस्तक वेजिटेरियन कुकरी लिखी है, जिसकी कीमत पाँच रुपये के करीब है और व्हीलिंग पब्लिशिंग कंपनी तीन हज़ार तीन सौ अठारह Pueblo Avenue Los एंजिल्स कैलिफोर्निया में यह किताब छपी है। उसमें बहुत सी अच्छी अच्छी युक्तियाँ सिर्फ सब्जियों, अनाज व घी से खाना पकाने की लिखी हैं। तेईस मार्च की दोपहर और रात का खाना सारी संगत ने सरदार साहिब सरदार बचित्र बचित्र सिंह के यहाँ खाया। सरदार साहिब ने संगत की बड़े प्रेम से सेवा की और लारियाँ और कारें उनकी कोठियाँ कोठी पर दरियागंज से संगत को सवार कराकर सारा दिन लाती रही। वे स्वयं भी बार बार दरियागंज तशरीफ़ लाते रहे। वहाँ से शाम का सत्संग करके, जिसमें कई हजार लोग इकट्ठे हो गए थे, रात को दस बजे के बाद हुजूर दरियागंज तशरीफ़ लाए। चौबीस मार्च सुबह को बहुत सी भीड़ नाम लेने वालों की हो गई थी। धक्का पेल हो गया, जिसकी वजह से बहुत से लोग नाम से खाली रह गए। इसलिए शाम का समय, शाम का सत्संग करके रात को नौ बजे के बाद फिर बाकी लोगों को नाम दिया गया, जिसमें ज़्यादातर बुलंदशहर के ज़िले के देहाती लोग थे। हुजूर गोया सुबह के आठ बजे से लेकर रात बारह बजे तक काम करते रहे। पच्चीस मार्च को सात बजे कार में चलकर पहले साढ़े आठ बजे रोहतक मोहल्ला कलाला में तशरीफ़ लाए। सिर्फ पाँच मिनट संगत को दर्शन देकर हिसार ग्यारह बजे के करीब बाबू कुंजलाल जी की कोठी पर दर्शन देकर ग्रेवाल मिल सिकंदपुर में सवा बारह बजे पहुंच गए। दस मिनट वहां के सेवादारों से बातचीत करके शांति आश्रम में तशरीफ़ लाए। अट्ठाईस मार्च वीरवार को सिकंदपुर से सवा सात बजे सुबह मैं मिस्त्री शादी व गुरपाल सिंह लट्ठा हुजूर के साथ कार में रवाना होकर पहले सिरसा आए। वहां उतरकर हुजूर ने सब संगत को दर्शन दिए और वहां से चलकर सीधे मुक्तसर आकर दम लिया। वहां चौधरी ध्यान सिंह ऑपरेटिव इंस्पेक्टर व चौधरी बुधराम म्यूनिसिपल कमिश्नर व कई और सत्संगी और सत्संगिनी हुजूर के दर्शन के लिए मौजूद थे। जगह जगह संगतों की इच्छा अनुसार रास्ते के शहरों व गांवों में तारें दे दी गई थी। वहां से सराय नागा, पंचग्राई, कोटकपुरा की संगतों को कार से उतरकर हुजूर ने दर्शन दिए। मोगा में कप्तान सरदार बहादुर लाल सिंह के घर आए। वहां भी लोग इंतजार कर रहे थे। वहां चंद मिनट ठहर कर डॉक्टर प्रेमनाथ साहिब के हॉस्पिटल में मोगा में आए। वहां सरदार दरियाई लाल के दामाद कप्तान डॉक्टर बैजनाथ, जो अहमदाबाद में हमारे मेज़बान पिछले साल सर्दी में थे, वे भी मिले गए। वहां से जगराओं और लुधियाना लाला शांति सागर के निवास स्थान पर ठहरकर लुधियाना सिविल लाइंस में बाबू बलवंत राय वकील के मकान पर आए। वहाँ बहुत सारी संगत शहर की एकत्रित थी। सारा आंगन भरा हुआ था। वहाँ सबने खाना खाया।
और वहां से तीन बजे चलकर रास्ते में गोराया, मोली, फगवाड़ा व जालंधर छावनी की संगतों को दर्शन देते हुए जालंधर शहर सरदार जगत सिंह के पास आकर उतरे। आहलूवालिया साहिब भी मिल गए, लेकिन सिर्फ पाँच मिनट ठहर कर लोहा मंडी से होकर कपूरथला प्रोफेसर जगमोहन लाल जी के मकान पर गए। वहाँ एक शब्द का सत्संग हुआ। वहाँ से सरदार मदन गोपाल सिंह को दर्शन देकर ढिलवा की संगत को दर्शन देते हुए ब्यास कुछ मिनट स्टेशन मास्टर साहिब से मिलकर डेरे अंधेरा होते आ पहुँचे। सतगुरु महाराज की जय। सतगुरु तेरा ही आसरा, सतगुरु तेरा ही आसरा। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव।